नमस्कार दोस्तों, आप सभी का aushadhi & Health में बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, आज के इस वीडियो में बात करेंगे igcon cream के बारे में। इस क्रीम का जो है यूज किन किन रोगों में किया जाता है, इसके यूज करने से क्या लाभ होते हैं, इसके sides effect क्या हो सकते हैं, इसमें कौन सा कंटेंट मिलाया गया है और इसे कैसे यूज करना है, इसे कैसे लगाना है, आपको सारी जानकारी मिलेगी। आप जो है इस वीडियो को लास्ट तक देखें। दोस्तों, अगर आप इस चैनल पर पहली बार आए हो तो प्लीज़ इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, क्योंकि आपको इस चैनल पर रोज़ाना दवा, घरेलू नुस्खे और health tips संबंधित जानकारियाँ मिलती रहेगी। अब बात करते हैं igcon beauty cream के बारे में। यह जो है आपको एक ट्यूब में 20 ग्राम में मिलेगा और इस 20 ग्राम का जो प्राइस है आपको एक सौ पचास रुपये मिल जाएगा। यह दवा आपको सभी मेडिकल स्टोर पे बहुत ही आसानी से मिल जाएगा। इस दवा जो है लाइफ कॉम लिमिटेड कंपनी बनाती है। दोस्तों, अब बात करते हैं इसके कंटेंट के बारे में। इसमें कौन सा कंटेंट मिला हुआ है। इसमें जो है हाइड्रोक्विनोन, टेट्रिनोन, मोमेंटासोन, ये तीन कंटेंट मिले हुए हैं। दोस्तों, इस क्रीम का यूज़ करने से पहले आप डॉक्टर से ज़रूर सलाह लें। बिना डॉक्टर के सलाह से इस क्रीम का यूज ना करें। अब जान लेते हैं इस क्रीम का उपयोग किन किन बीमारियों में किया जाता है। यह जो है चेहरे के दाग धब्बे को ख़त्म करता है। चेहरे पे बने दाने जैसे कील मुहासे को भी यह ख़त्म करने के लिए इस्तेमाल किया जाता है। igcon cream का जो इस्तेमाल अगर चेहरे पे झुर्रियाँ बन गया हो या फिर चेहरे पे सांवलापन आ गया हो, चेहरा जो है धूल कण की वजह से सांवला हो गया हो, इन सब जैसी समस्या के लिए अगर आप इसका इस्तेमाल कर रहे हैं तो आपको बहुत जल्द लाभ होगा। यह जो है चेहरे के सांवलेपन को ख़त्म करके चेहरे को जो है गोरा, सुंदर और चेहरे को मुलायम बनाएगा। दोस्तों, अब बात कर लेते हैं इसके इस्तेमाल कैसे करना, इसे लगाना कैसे है। इसे आप रात में ही लगाएं सोने से पहले। दोस्तों, इस क्रीम को अगर आप दिन में लगा रहे हो तो इसे लगाने के बाद धूप में बिल्कुल ना जाए, नहीं तो यह आपको नुकसान पहुंचा सकता है। अब बात कर लेते हैं दोस्तों इस क्रीम के sides effect क्या हो सकते हैं। यह जो है लगाई जाने वाली जगह पर रेडनेस हो सकता है या फिर आपको जलन या खुजली हो सकता है। अगर आपको ऐसी समस्या लग रहा हो तो अपने डॉक्टर से ज़रूर संपर्क करें। अगर इस क्रीम का आप इस्तेमाल कर रहे हैं तो कुछ सावधानियां ज़रूर बरतें। इस क्रीम को जो है बाहरी त्वचा पर ही लगाएं। इस क्रीम को बच्चों से ही दूर रखें।